सब्सक्राइब कीजिए एकडमी 24 एक्षेयर यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए नोटिफिकेशन बेल को जिसे आप कोई भी करियर अपडेट में न कर सके हलो दोस्तों कैसे आप लोग मैं विसाल सिंग एक बार फिर से आप लोग लेकर हाज़र हूं एक बहुत ही या जो अभी तैरी करने की सोच रहे हैं तो उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट वीडियो है और उनहीं के लिए यह वीडियो है तो आप सुदू से आगरी तक देखी हम यहां पर हर एक टॉपिक को कवर करने वाले बात करने वाले कि आप तयारी कैसे करें आपको इस वीड तफियारी कर रहे हैं उनहीं के लिए वीडियो तो वही लोग इसको देख सकते हैं आप जो तयारी नहीं कर रहे हैं यहां बात करने वाले कौन कौन से टॉपिक हम इस सीरीज के तहेत और आपको एक्स्टा नॉलइज के लिए कौन कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए कौन तो अभी मैं आपको बत उससे पहले मैं बता दूँ कि आप जैसा कि अभी जानते हैं कुछ दिन पहले स्टेज 1 आपका हो चुका है उसका रिजल्ट भी आ चुका है और आप आप लोग स्टेज 2 की तयारी करना सुरू कर दियोंगे यानि कि एड़ाप्टबिल्टी टेस्ट क कैसे करें कम समय में और अपको अप में का शानी से आप आप देखेंगे लेओ गर्रुप एकक्स के लिए क्या क्या होता है आपको कौन-कॉन से ऐक्जाम देना पड़ता है तो ग्रुप एक्स क्लिए आपको English & Physicsthere जो साइंस का तहत ही आती है physics और क्या math आपको यह group x के लिए group y के लिए क्या क्या होता है English तो compulsory x and y दोनों के लिए और y के लिए रागा होता है यानि कि general study current affairs और आपकी आती है तो आपको यह यह पढ़ना होता है तो यहां पर एक्स और y दोनों की तयारी यहां पर आपको कराई जाएगी और अच्छी तरीके से कराया जाएगी पूरा syllabus कम समय में जितने कम समय में हो जोगा का आपको syllabus complete कराया जाएगा चल आकर upload कर दिया है उसमें आपका feedback भी काफी अच्छा आया तो उसका link में भी आपको description box में दे दूँगा तो वहां से जाकर आप उसको देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि कौन-कौन सी book पढ़ लेनी चाहिए पढ़नी चाहिए जिससे आगे आपको एक अच्छी सी और समय समय पर उसको revision करते जाहिए और अपनी तयारी को अच्छे से preparation आप अपनी करते जाहिए तो इस तरीके से आप एक complete तयारी कर सकते हैं और हाँ चली आप देखते हैं यहां पर क्या है आपका feedback your feedback is most important आपका feedback बहुत ही जरूर है क्योंकि अभी यह मैं स्टार्ट करने नही पढ़ना चाहते हैं या आप यह चाहते हैं कि मैं कौन सा topic पहले start करूं जैसे कि reasoning है यह मैत है जीएस है या इंगलिस है यह science है कौन सा topic मैं पहले cover करूं आप comment box में comment करके हमें बताएं या आपको एक्ष्टा और जानकारी चाहते हैं तो वह भी हमें बताएं हां आपका एक वीडियो और बनाऊंगा तो उसको भी आप देख सकते हैं और उससे कहा है आपको काफी मदद मिलेगी तो आप अपना feedback देते रहें आपको किस topic में पढ़ना है और वीडियो को जादस जादस सेयर करिए अपने friend circle में सेयर करिए आप जहां पर पढ़ते हैं आते जाते हैं जो जैसे गाउं के लोग है क्या है वो लोग कुछ लोग नहीं आ पाते हैं सहर में नहीं आ पाते हैं तो क्या है वो गाउं में रहकर ही तैयारी करना पसंद करते हैं लेकिन उनको एक अच्छी कोची नहीं मिलती है तो क्या है तो आप उनको यह वीडियो सेयर कर सकते हैं औ यां पर fixes करने वाला हुँ और आप दो आपगर इसे आपको जैसे जाएसे मैं आपको पढ़ता जैँगा वैसे आप पढ़ते जाएगा तो आप अपना फ्यूट्बैक देते रहे आप जो भी त्यारी का वीडियो पहुंच सके तो यह था आपका गुरूप X and Y स्रीज से रिलेटेड यह वीडियो यहाँ पर एक स्रीज पूरी कंप्लीट होने वाले हां उन दूनों वीडियो का लिक में आपको डिस्क्रिशन बाक्स में दे दूँगा बुक्स से रिलेटेड वीडियो ह अब बिल्कुल नियाओ भोलेँ नोटिफिकेशन प्लक तो आप बिल्कुल से प्रेस करने जिससे कि मैं कोई वीडियो आपको अप्लोड करूंँ तो आप वह भी बिल्कुल जे मिस ना कर सकेतो थैंक्स पॉर वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में तक तक के लिए सभी क बहुत बहुत धन्नुमाद